जो लोग रुजाना मुठी बर बादाम खाने का खर्चन नहीं उठा पाते वे लोग मुमफली खाते हैं जी हाँ मुमफली को गरीबों का बादाम कहना गलत नहीं होगा आखिर मुमफली में बादाम की तरह ही गुंजु मौजुद होते हैं मुमफली में ऐसे कई पोश्टिक पत्व पाय जाते हैं जो बादाम में होते हैं सर्दियों में एक मुठी व सौ ग्राम मुमफली खाने से आपकी शारिरिक शमता और सुंदरता दोनों बढ़ सकती है आईए जानते हैं सर्दियों के मौसम में मुमफली खाने के फायदे मुमफली में भरपूर मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है जो शारिरिक विकास के लिए बहुत ही जरूरी होता है यदि आपको दूद पीना और अंडे खाना पसंद नहीं है तो आप रोजाना मुमफली का सेवन करें इसमें परियाप्त मात्रा में आईरन, कैल्शिम और जिंक होता है जो आपको एनरजी से भर देता है चमक्ती तोजा के लिए विटामिन जरूरी होते हैं और इसमें विटामिन E के साथ ही विटामिन B6 भी पाया जाता है जो सुंदर्ता बढ़ाने में सहायक होता है यदि आपका पीट खराब रहता है तो मुमफली खाने से आपकी कर्ज की शिकायद भी दूर होगी गर्बवती महिलाएं अगर रोजाना मुमफली खाएं तो इससे गर्ब में पल रहे बच्ची का विटास बहतर तरीके से होता है मुमफली में OMEGA 6 होता है जो स्किन को कोमल बनाता है मुमफली का पेस्ट चहरे पर लगाने से सर्दियों में रोखी तोजा से निजात मिलता है मुमफली खाने से खोन की कमी पूरी होती है और यह दिल के रोग्यों के लिए भी फाइदेमंद होती है मुमफली एंटी एजिंग के तरह भी काम करती है जो बड़ती उम्र के साथ ही चहरे पर आने वाली जूरियों को बनने से रोखती है मुमफली में केलशलम प्रचूर मातरा में होता है जो हड़ियों को मजबूत बनाने में सायक होता है